नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहित और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Indian Revolutionary Farmer पर। और आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गर्मियों के सीजन में भैंस दूध से कम क्यों होती है और होती है तो उसके लिए हम क्या समाधान, क्या बचाव कार्य कर सकते हैं। क्योंकि भैंस का दूध से कम होना पशुपालक के लिए बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि दूध ही पशुपालन की अर्थव्यवस्था होती है, उसकी रीढ़ होती है। यदि पशु दूध से कम हो जाएगा या दूध देना बंद कर देगा तो फिर पशुपालक का गुजारा कैसे होगा, वह उसकी फीड मैनेजमेंट अपने फार्म को कैसे आगे बढ़ाएगा। बहुत सारे पशु तो जो ताजा ब्याए हैं, जिन्होंने अभी अभी डिलीवरी की है, वो भैंसे भी दूध में लात मारना शुरू कर देती हैं या फिर दूध से कम होती हैं, अपने पीक मिल्क पर नहीं आती हैं। क्योंकि उत्तर भारत में विशेषकर इतनी ज्यादा गर्मी पड़ती है, 45-50 डिग्री तापमान पहुंच जाता है कि पशु दूध से कम होते ही चले जाते हैं। बहुत सारी भैंसें तो दूध से ड्राई हो जाती हैं, दूध में लात मारना शुरू कर देती हैं। ऐसे पशुओं के लिए क्या समाधान किया जाए, कौन सा फार्मूला प्रयोग किया जाए जिसके माध्यम से हम अपने पशुओं को लगातार दूध होने लगातार दूध कम होने की समस्या से बचा सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे पशु तो दूध लगातार कम करते हैं। आज मान लीजिए आपके पशु का पांच लीटर दूध है तो सुबह साढ़े चार लीटर होगा, फिर अगले दिन चार लीटर दूध होगा, उससे अगले दिन पौने चार लीटर दूध होगा। तो ऐसे करके बहुत सारे पशु तो लगातार दूध से कम होते चले जाते हैं। तो आज की वीडियो में जो हम आपको फार्मूला बताएंगे उसमें आपको क्या करना है, बड़ा ही साधारण और सिंपल सा फार्मूला और 101% कामयाब फार्मूला है। हमारी गारंटी है, यदि आप इसे पशुओं को लगातार देते हैं तो आपका पशु बिल्कुल भी गर्मी से स्ट्रेस में नहीं आएगा। क्योंकि पशु के अंदर गर्मी बनना भी एक बहुत बड़ी समस्या है। यदि पशु के पेट के अंदर गर्मी बन जाती है तो हीट स्ट्रोक की समस्या के कारण बहुत सारे पशु तो बच्चा डाल देते हैं, बहुत सारे पशु दूध से कम हो जाते हैं, कुछ भैंसे तो दूध देना ही बंद कर देती हैं। कई बार ऐसी समस्या हो जाती है कि ज्यादा गर्मी के कारण भैंसे बीमार पड़ जाती हैं और बीमार भैंसों का फिर इलाज डॉक्टर से भी नहीं हो पाता है। क्योंकि यदि आपके पशु को ठंड लग जाती है तो आप उसको बचा सकते हैं, लेकिन अगर लेकिन आपके पशु के अंदर यदि गर्मी बन जाती है तो उसको बचा पाना फिर मुश्किल हो जाता है। तो उसके लिए आप अलग अलग समाधान कर सकते हैं, जैसे दिन में कई बार पशु को पानी पिलाना, उसको तालाब पर लेकर जाना, उसको बार बार नहलाना, उसके सिर के, उसकी कमर के ऊपर पानी अच्छे से मारना, उसकी पूरी बॉडी को पानी से भिगोना, उसके लिए पंखे की व्यवस्था करना, छायादार शेड की व्यवस्था करना, पशु को बाहर धूप में ना रखना। तो इस तरीके से भी आप अपने पशु को दूध पे बनाए रख सकते हैं। और इसके अलावा यह आप फोटो देख सकते हैं, इसको गुड़ बोला जाता है, जैगरी बोला जाता है। यदि आप अपने पशुओं को प्रतिदिन जैगरी का पानी पिलाएंगे तो 100% आपके पशुओं की ये सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी। यदि कोई पशु फूल पीछा दिखाता है तो वह फूल पीछा दिखाना बंद कर देगा। कोई पशु बच्चा डालने वाला है तो वह बच्चा अभी नहीं डालेगा, उसका एबॉर्शन भी नहीं होगा। जो भैंस बार बार दूध से कम हो रही थी वो दूध से कम होना बंद कर देगी। और जो भैंसे अभी हाल फ़िलहाल जिन्होंने बच्चे को जन्म दिया है, दस, पंद्रह, बीस दिन हुए हैं, वो भी दूध की मात्रा को बढ़ाना शुरू कर देंगी। और जिन पशुओं की बार बार यह समस्या थी कि हीट में आते हैं और ज्ञाबिन नहीं रुकते हैं, गर्भधारण नहीं करते हैं, एआई करवाते हैं और बार बार डिस्चार्ज कर देते हैं तो वो समस्या भी आपके पशुओं की दूर हो जाएगी। तो इसमें आपको क्या करना है, गुड़ को उबालना नहीं है, गुड़ का आपको काढ़ा नहीं बनाना है। आपको क्या करना है, गुड़ को शाम के समय पानी के अंदर भिगो देना है, एक बाल्टी पानी लेना है। जैसे कि आप ये देख सकते हैं, एक बाल्टी पानी लेना है और उसमें आपको 250 से 300 ग्राम गुड़, यानी कि बड़े बड़े जो दो पीस होते हैं वो गुड़ के डाल देने हैं और उसको बाहर देख सकते हैं आप, बाहर आसमान की छांव में, यानी कि खुले वातावरण में उस बाल्टी को छोड़ देना है। और सुबह जब आपके पशु का चारा पानी का समय होता है, चार बजे, पाँच बजे जब भी आप उसके आगे फ़ीड डालते हैं तो फ़ीड डालने से पहले खाली पेट अपने पशु को यह आपको पानी पिला देना है। यह जो गुड़ का पानी होता है, इसे हरियाणा में गुड़ का शरबत भी बोला जाता है और यह गन्ने की रस की तरह बिल्कुल ठंडा और बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक होता है। इसके अंदर कैल्शियम की मात्रा भरपूर पाई जाती है और इससे पशुओं की कैल्शियम की भी पूर्ति होती है। पशु के अंदर कमज़ोरी की जो समस्या होती है वो भी दूर होती है। आपके पशुओं को एनर्जी मिलती है। आपके पशु जो बार बार दूध से कम हो रहे थे, वो दूध से कम होना भी बंद कर देते हैं। तो इस तरीके से जो है आपको अपने पशुओं को गुड़ का पानी पिलाना है। मात्र इस अकेले गुड़ के पानी से भी आप अपने पशुओं को गर्मी से बचा सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी किसान पशुपालक भाइयों तक यह कीमती जानकारी पहुँच सके।